तो देखे राम मंदिर पर लगता स्यासत ओर रही है इस बीच है विश्म हिंदु परिश्ट के कारे अधेक्ष ने अखिलेश व्यादव के बयान पर निशानत सादय है उन्होंने आरूप लगाया है कि अखिलेश व्यादव राज़ीती की वज़े से निमंतरन स्विकार नही नहीं आया यह तो ऐसा कहना है कि क्योंकि मैं डाकिये को जानता नहीं या डिलीवरी बॉय को नहीं जानता हूँ इसलिए मैं डाक या पोरियर रिसीव नहीं करूँगा क्योंकि निमंत्रन तो राम जन्म भूमी तीर्थक छेत्र का है। इस ट्रस्ट का निर्मान सरकार ने किया है। सुप्रीम कोट के आदेश से किया है। इसलिए ये कहना कि वो लाया कौन था ये देख करके मैंने मना कर दिया। असंगत है। वैसे मैं उनको देने गया नहीं था। इसलिए वो मुझे मिलने से मना करें ना करें ये प्रश्न नहीं होता। पर खर भी ना गया भी होता। मेरी हस्ती क्या थी। इसलिए मैं समझता हूं कि जो कारण वो बता रहे हैं वो कारण सच नहीं है। और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग्ग ब्रिटेन के दौरे पर है। उन्होंने अपने इस दौरे पर कहा कि अब हिंदुस्तान को को कोई आँख नहीं दिखा सकता। उन्होंने ये भी कहा कि अब छीन की हिंदुस्तान को लेकर जो नजरिया है वो बदला है। और उसे एहसास हो गया कि भारत अब कमजोर देश में यह बल्कि एक ताकतवर देश है आपको बता देए कि ऐसे समय में यह बयान रक्षामत्री राजनाथ सिंग का है जब डोबल टाइम्स में भारत को लेकरी चीज़े छपती हैं उसके बाद यह पहली प्रतिक्रिया है रक् इस फ्ट्रीज़े पें जो भारत को ठीज मीश फेसाओ हो गागागा उसमें हमारे सेना के जवाने देश जो करिश्मा निकाया है जो कहादुरी की है साहिर उसके कारविशाईनाथी ज़ार्रा भारत के बारे में बदल डिली है कि भारत अब कम्जोर दृद नहीं रहा बार तो दो टूक रक्षा मंत्री ने बिटेन से कहा कि देखिया वो पहले वाला भारत नहीं है इन सब के बीच में उनने ट्वीट भी किया और ट्वीट करते हुए क्या लेखा वो भी आपको बताएंगे दरसल रिशी सुनक से मुलाकात उनकी हुई और दोनों निताओं के बीच क साजा की गई है जब से रिशी सुनक ने बिचिन की कमान समा लिए हम देख रहे हैं कि किस तरीके से उनका जो रवाया आया ब्रिटेन का पूरे का रवाया भारत की प्रतीर बदल रहा है